ठीक, एक काम कर लेना, बस एक छोटा सा काम कर लेना, अठारह हजार रुपए को दस परसेंट पर दोगे तो पहले साल का ब्याज कितना होगा वो समझो। ठीक है, अठारह हजार रुपए हैं, दस परसेंट पर दिया तो पहले साल का ब्याज हो गया आपका अठारह सौ, तो आप लिख लो कि अठारह सौ रुपया पहले साल का ब्याज है। ठीक है, पहले साल का ब्याज आ गया है और तीसरे और चौथे का अंतर बताना है, यानी पहले से वो जब वो दूसरे पर जाएगा, पहले से दूसरे पर जाएगा, पहले साल से दूसरे पर जाएगा तो ये ब्याज अपने आप का ग्यारह बटे दस हो जाएगा। अब ग्यारह बटे दस कहां से हुआ? दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस, यानी अपने आप का ग्यारह बटे दस। ये पहले से दूसरे पर गया तो ग्यारह बटे दस हो गया, पहले से दूसरे पर गया ग्यारह बटे दस, दूसरे से तीसरे पर जाएगा तो ग्यारह बटे दस हो जाएगा, दूसरे से तीसरे पर जाएगा ग्यारह बटे दस हो जाएगा, और तीसरे से चौथे पर जाता तो ग्यारह बटे दस हो जाता। लेकिन आपको चौथे का नहीं बताना, आपको तीसरे का नहीं बताना, तीसरे और चौथे का अंतर बताना है। तो ऐसे समझ लो कि दस है और ग्यारह है, ग्यारह और दस का अंतर कितने का, एक का, और बटे में दस डाल दो, ये जो है सीधा का सीधा आपका उत्तर आ गया ऐसे सवालों में। इसीलिए मैंने आपको कहा था, इसीलिए मैंने आपको कहा था कि ये जो सवाल है मैं आपको बताऊंगा दस सेकंड के अंदर। मैं दो सेकंड की हवाबाजी नहीं बात कर रहा कि दो सेकंड में बता दूंगा, लेकिन ये जो सवाल है मैं आपको दस सेकंड में कंप्लीट करा दूंगा। ना आपको ट्री लगाना पड़ेगा, ना आपको सक्सेसिव लगाना पड़ेगा, ना आपको रेशियो लगाना पड़ेगा, सीधा मेरा मेथड लगाओ, MUNNI METHOD, और भैया ये सवाल जो है वो बन जाएगा। ठीक है, पहले साल का बस क्या निकालना है, पहले साल का ब्याज निकालना है। अट्ठारह हजार का पहले साल का ब्याज अठारह सौ, वो ब्याज अपने आप का दूसरे साल में ग्यारह बटे दस, फिर वो ब्याज अपने आप का तीसरे साल में ग्यारह बटे दस, तीसरे और चौथे का अंतर पूछा है, दस और ग्यारह का अंतर एक का होता है एक बटे दस, सीधा का सीधा उत्तर दे दो, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया। ठीक है, अब अठारह को ग्यारह के साथ गुना करोगे तो देखते जाओ, पहले अठारह को ग्यारह के साथ गुना करोगे तो आठ का आठ लिख दो, आठ का पड़ोसी एक नौ लिख दो और फिर एक लिख दो। फिर भैया ये जो है ग्यारह के साथ गुना होगा तो आठ जो है तुम्हारा आठ आ जाएगा। ठीक है, आठ का पड़ोसी नौ, सत्रह का सात हो जाएगा। ठीक है, नौ आठ सत्रह का सात एक हाथ में, नौ एक दस और एक ग्यारह का एक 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 हाथ में, और ये दो सौ सत्रह दशमलव साठ जो होगा वो उत्तर हो जाएगा। Two seventeen point eight will be the required answer. ठीक है भाई, और कब पूछा गया था? सीजीएल टीयर टू ग्यारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस। इतने शॉर्ट में अगर दुनिया की किसी किताब में आपका ये उत्तर दिया हो ना तो बता देना मुझे। ठीक है, रीजन ये है क्योंकि रिसर्च करना पड़ता है। मैं चाहता हूं कि आप लोगों के लिए मैं इतना रिसर्च कर दूं, इतना रिसर्च कर दूं कि चाहे आप मेंस का परीक्षा दे रहे हो, चाहे आप प्री का परीक्षा दे रहे हो, आपका टाइम इतना सेव हो जाए कि आपकी नौकरी पक्की हो जाए। अगर इंस्पेक्टर बनने का सपना देखा है तो इंस्पेक्टर बनो, उसके लिए मेहनत मैं करूंगा आपके लिए, आप बस सीखो उसको और अप्लाई करो। इसलिए मैंने आज के ऑडियो में कहा था, ठीक है भाई, कि आपको मैं सिर्फ तीन मेथड बताऊंगा और उस पर पूरा का पूरा Compound Interest खत्म।